Message ka tone kaise change kare, message का साउंड कैसे बदले। हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू video में। इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu, अगर आपके भी मोबाइल पे किसी भी प्रकार का message आता है तो message आते समय जो है अलग तरीके का tone बजता है, तो आप जो है उस tone को चेंज करना चाहते हैं लेकिन आपको पता नहीं है, तो इस video को आप ध्यान से देखिए। इस video के अंदर आप सभी को मैं इसी के बारे में batane wala hu. तो दोस्तों चलिए video शुरू करते हैं। Message ka tone change करना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूँ, आप अपने तरीके से किसी भी प्रकार का tone आप लगा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के सेटिंग में चले आइए। मोबाइल के सेटिंग में जैसे ही आ जाते हैं तो आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। इसके बाद आपको नीचे आना है और एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर का, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपके सामने काफ़ी सारा ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख जाएगा, अगर नहीं दिखेगा तो बैक आइएगा और यहाँ पे आपको जो है साउंड एंड वाइब्रेशन का बटन शो हो जाएगा। तो ये ऑप्शन इसमें भी मिल जाएगा या फिर ऊपर में भी मिल जाएगा। तो इस पर आप क्लिक करके आप यहाँ पे आ सकते हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन जो है चेंज करने के लिए एक ऑप्शन दिया जाता है नोटिफिकेशन का, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, नोटिफिकेशन और message दोनों सेम ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है और क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे चॉइस लोकल ringtone और यहाँ पे इंस्टॉलेड ringtone का ऑप्शन दिया जाता है। ये इंस्टॉलेड ringtone में आपको जो है मोबाइल की तरफ से जो आपको message दिया जाता है, message साउंड, वो यहाँ पे मिलेगा। अगर आप अपने फाइल मैनेजर से कोई लगाना चाहते हैं तो चॉइस लोकल ringtone पे क्लिक करके आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सिंपली मैं इस पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे हमारे सामने इस तरह का पेज शो हो जाता है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ringtone का बटन है, अलार्म का, नोटिफिकेशन का, आपको इस नोटिफिकेशन वाले बटन पे क्लिक करना है। और अभी आप देखिएगा तो मेरे में जो है यहाँ पर किसी भी प्रकार का जो है नोटिफिकेशन नहीं लगा हुआ है। हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लग गया, ठीक है। अब हम चाहते हैं इसमें दूसरा जो है यहाँ पे message tone लगाना, तो इसके लिए नीचे आइए, यहाँ पे काफ़ी सारा मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए, देख सकते हैं इस प्रकार का है और इस पर क्लिक कीजिएगा तो इस प्रकार का आपको सुनाई देगा। तो यहाँ पे अपने तरीके से जो है आप अपने जो भी यहाँ पे लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको ये पसंद है बबल का, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो ये जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेव हो जाएगा, ये आपका message tone change हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, बस आपको सीधा बैक आना है और बैक आने के बाद आपका जो नोटिफिकेशन साउंड है वो चेंज हो गया। इस प्रकार से दोस्तों आप जो है message का साउंड चेंज कर सकते हैं। video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। video को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।